Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
नमस्कार, मैं सुशील पाल। कोरोना का कहर भारत सहित पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था पर भारी पड़ा है। कारोबार इंडस्ट्री जगत में भी नकदी की किल्लत होने लगी है। ऐसे में लोगों की सैलरी कट और कंपनियों में छटनी भी शुरू हो गई है। इसका परिणाम यह हो रहा है कि अब इस वजह से करीब छियासी फीसदी लोगों को अपनी नौकरी जाने का डर सता रहा है। British research firm Crosby Textor group ने एक सर्वे किया है और इस सर्वे के मुताबिक कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण लोग अपनी नौकरी और आजीविका खोने से चिंतित हैं। इस सर्वे में शामिल चौरासी फीसदी लोगों का मानना है कि यह महामारी अभी भी अपने शुरुआती चरण में है और तेजी से बढ़ रही है। दिलचस्प यह है कि सर्वे में शामिल सबसे ज्यादा छियासी फीसदी भारतीय अपनी नौकरी जाने को लेकर चिंतित हैं। न्यूज एजेंसी पीटीआई के अनुसार British research firm Crosby Textor group ने 23 अप्रैल से 27 अप्रैल के बीच भारत में यह सर्वे किया था। खैर, सर्वे में शामिल भारत के चौरासी फीसदी लोग मोदी सरकार से संतुष्ट हैं। सरकार जिस तरह से इस महामारी से निपट रही है, उससे सर्वे में शामिल होने वाले चौरासी फीसदी भारतीय संतुष्ट हुए हैं। लेकिन कोरोना वायरस के चलते लगे लॉकडाउन और बंद पड़ी अर्थव्यवस्था का असर अब नौकरियों पर खुलकर दिखने लगा है। Centre for monitoring Indian economy CMIE के मुताबिक भारत में बेरोजगारी दर बीते हफ्ते में बढ़कर 27.1% हो गई है। भारत में देशव्यापी लॉकडाउन जारी है और सिर्फ अप्रैल महीने में ही एक करोड़ इक्कीस लाख लोगों ने अपनी नौकरी गंवा दी है। एक डेटा के मुताबिक रोज कमाने खाने वाले और छोटे कारोबारियों को साथ काम करने वाले 9 करोड़ 13 लाख लोगों ने अप्रैल महीने में अपनी नौकरी गंवा दी है। वहीं एक करोड़ बयासी लाख एंटरप्रेन्योर और एक करोड़ छियासी लाख सैलरीड क्लास के लोगों को नौकरी गंवानी पड़ी है। और अभी भारत में जो लॉकडाउन चल रहा है वो पूरी दुनिया में सबसे सख्त लॉकडाउन है और यही कारण है जिसकी वजह से बेरोजगारी बढ़ती जा रही है। सरकारों ने मध्यम वर्ग के लिए फिलहाल कोई भी आर्थिक पैकेज भी जारी नहीं किया है। वहीं देश में व्यापारी वर्ग भी अब आने वाले संकट से बहुत परेशान है। नए डेटा से साफ है कि फिर से बेरोजगारी बढ़ रही है। 3 मई को खत्म होने वाले हफ्ते में ग्रामीण और शहरी दोनों जगहों बेरोजगारी बढ़ी है। शहरी बेरोजगारी में करीब 8% की बढ़ोतरी हुई है, तो वहीं ग्रामीण बेरोजगारी दर 20.88 से बढ़कर 26.16% हो गई है। डेटा की बात करें तो भारत में 15 मार्च को बेरोजगारी दर 6.74% थी, जो कि अब 26.19 पर हो गई है। बेरोजगारी दर गिरकर 21.5 पर आ गई है, लेकिन अब 3 मई का जो ताजा आंकड़ा आया है उसमें फिर से बेरोजगारी दर 27.1% हो गई है। CMIE के प्रमुख महेश व्यास ने एक चैनल से बातचीत की है, जिसमें उन्होंने बताया है कि एक ऐसे वक्त में जब देश में लॉकडाउन चल रहा है, देश बंद पड़ा है, सड़क पर रेहड़ी पटरी लगाने वाले लोगों ने अपनी नौकरी गंवा दी है।
अब ऐसे छोटे धंधे करने वाले लोगों को नौकरी मिलना बहुत मुश्किल है, वो अपना धंधा भी नहीं कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादा खतरनाक यह है कि अब ये स्थिति कारोबारियों और नौकरी पेशा लोगों के बीच में भी आ गई है। नौकरी पेशा लोगों को कारोबार की तुलना में ज़्यादा सुरक्षित माना जाता है, लेकिन सिर्फ अप्रैल महीने में ही करीब एक करोड़ अस्सी लाख लोगों ने नौकरियां गंवा दी है। सबसे बड़ी बात यह है कि अब कारोबारी भी यह कह रहे हैं कि हम बेरोजगार हैं। अर्थव्यवस्था के पहिए थम गए हैं, ज़्यादातर बाजार, ट्रांसपोर्ट सब बंद है और अब इस वजह से देश में भयानक नौकरियों का संकट खड़ा हो गया है। सबको इंतजार है तो सिर्फ और सिर्फ अब सरकार के आर्थिक पैकेज की।